नमस्कार, स्वागत है आपका fearless study mantra YouTube channel पे साथियों। यूपी ट्रिपल एस सी lekhpal में जो DV चल रहा है तो कल 8 नवंबर को जो DV था, जैसा मैंने कल आपको बताया भी था कि जो फ़र्स्ट shift थी आपकी उसमें कितना DV skip हुआ है और जो सेकंड shift थी उसमें कितना DV skip हुआ था टोटल मिला के। कुल 8 नवंबर की बात करते हैं साथियों तो 8 नवंबर को साथियों दोनों shift मिलाकर थोड़ा ज़्यादा DV skip देखने को मिला सेकंड shift में कंपेरिजन टू फ़र्स्ट shift. ठीक है साथियों तो दोनों को shift को मिलाकर अगर 8 नवंबर की बात देखी जाए तो आपका DV skip रहा वो 110 से लेकर 115 या 110 ही मान के चल सकते हो, सौ, 105 से लेकर 110 के बीच में DV skip रहा है। 115 भी हो सकता है, क्योंकि ये क्या था, सेकंड shift में DV skip अच्छा खासा देखने को मिला, लगभग 60 से लेकर पैंसठ अभ्यर्थियों के बीच में, तो 110 से 115 के बीच में मान के चल सकते हो। तो दोनों शिफ्टों में 110 से 115 के बीच में DV skip देखने को कल मिला आपको। ठीक है, तो एक अच्छी खबर आपके लिए यही है कि किसी दिन DV skip बहुत ज़्यादा कम होता है, ये बात हकीकत है, और किसी दिन DV skip मतलब वो 90 से नीचे तो किसी दिन नहीं आ रहा, नब्बे, सौ, एक सौ दस, एक सौ पंद्रह, एक सौ बीस इस प्रकार से DV skip आपका हो रहा है और ठीक ठाक DV skip का नंबर है ये। और लास्ट तक आपको अंदाज़ होना चाहिए कि लास्ट तक अगर 40 दिन में DV skip हो रहा है तो 40 दिन में लगभग साढ़े चार हज़ार, पाँच हज़ार DV skip हो जाएगा, जिसमें effectivedvskipbhi आपको मालूम ही है कि हर कोई व्यक्ति ऐसा नहीं है कि जो जस्ट नंबर पे है वो DV skip करा रहा है। ऐसे भी लोग हैं जिनका कहीं हो गया सिलेक्शन, वो DV skip करा रहे हैं। और बहुत सारे साथी ये कहते हैं कि जिनका सिलेक्शन है वो DV कराने आ रहे हैं, सही बात है, DV कराने आ रहे हैं, अब उनके बारे में कुछ नहीं कह सकते आप और ना कुछ आप कर सकते हो। दूसरा साथियों, जो जूनियर असिस्टेंट है बारह सौ बासठ पोस्टों के लिए, आपको मालूम है कल उसकी रिवाइज्ड आंसर की आ गई। अगर आपने जूनियर असिस्टेंट जो बारह सौ बासठ पोस्ट थी उसका अगर आपने दिया है तो अपनी रिवाइज्ड आंसर की देख लो। इसमें हुआ क्या चेंज, मैंने कल भी वीडियो बनाया था रात में भी, साथ शाम को भी। हुआ क्या है कि इसमें रिवाइज्ड आंसर की में एक प्रश्न पर तो फुल मार्क्स दिया गया है और एक प्रश्न का जो आंसर है वो चेंज कर दिया गया है। आप देखो बहुत सारे साथी अभी रिवाइज्ड आंसर की आ गई, अब इसके बाद कोई फर्दर आंसर की नहीं आती है। ठीक है, रिवाइज्ड आंसर की फाइनल आंसर की होती है, सीधी बात ये है, पहले प्रोविजनल आती है उसके बाद रिवाइज आंसर की आती है। तो ये रिवाइज आंसर की आने के बाद अपना स्कोर जरूर देख लें। और देखो इसमें बहुत ज़्यादा लोगों ने परीक्षा नहीं दी थी, लगभग जितने बीस इक्कीस हज़ार लोगों ने परीक्षा दी थी उसमें से जस्ट आधे लोगों का सिलेक्शन होना है। तो ऐसे समझ लो कि दो पर्सन में से एक पर्सन का सिलेक्शन होना है। तो आपको अगर नंबर आपके देखो फाइनल सिलेक्शन के लिए बता रहा हूँ अराउंड साठ के समथिंग अट्ठावन सत्तावन नंबर हैं तो आपका सिलेक्शन फाइनल हो जाएगा, पहली बात। और दूसरा छप्पन सत्तावन नंबर हैं तो आप DV की तैयारी करो, जनरल की बात कर रहा हूँ, कैटेगरी में तो नीचे जाएगा। छप्पन सत्तावन नंबर आपके बन रहे हैं तो आप करो DV की तैयारी करो कि टाइपिंग की तैयारी कर लीजिए साथियों। टाइपिंग में बहुत लड़के बाहर हो जाते हैं, इसीलिए टाइपिंग में छः से लेकर आठ गुना तक बुला सकता है। ठीक है, टाइपिंग क्या होती है, टाइपिंग हिंदी की 25 वर्ड पर मिनट मांगता है और इंग्लिश की तीस वर्ड पर मिनट मांगता है। हिंदी की टाइपिंग में लोगों को कन्फ्यूज़न है तो बता देता हूँ, हिंदी की टाइपिंग दोनों फॉन्ट पे होती है, एक तो कुर्ती देव पे होती है और एक मंगल पे होती है। तो अगर आप नौसिखिए हो, नहीं जानते हो तो मंगल पे सीख लो, सीख जाओगे, ठीक है साथियों। तो ये मैंने आपको बता दिया जूनियर असिस्टेंट के बारे में। और साथियों मैंने ये कट ऑफ मैंने बता दी जूनियर असिस्टेंट की। अगर जूनियर असिस्टेंट पचपन सौ जो बारह पोस्ट हैं उनकी अगर shortlisting की बात करें साथियों कि shortlisting कब तक होगी, जो नई भर्ती आई है पैट 2022 से, इसकी जो shortlisting है कब होगी? shortlisting साथियों आपको दिसंबर में देखने को मिलेगी, उससे पहले shortlisting इसकी देखने को नहीं मिलेगी। बम्पर भर्ती है। और आप समझ लो साथियों कि इसकी shortlisting के बाद ये पचपन सौ बारह है, कंफर्म कर लेना। तो ये shortlisting के बाद इसका जो पेपर होगा साथियों, जो एग्ज़ाम होगा, वो एग्ज़ाम आपका फरवरी से पहले नहीं होने का है, ठीक है। और कोई भी अभी अगर इस भर्ती की तैयारी कर रहा है पचपन सौ वाले की, तो आप टाइपिंग सीखते रहिए धीमे धीमे, और आप उस टाइम तक जिस दिन टाइपिंग होगी उस टाइम तक परफेक्ट हो जाओगे। पाँच मिनट की टाइपिंग होती है, पाँच पाँच मिनट की, ठीक है। तो पाँच मिनट में ही आपका रिजल्ट जो होता है आपके समझ आ जाता है तुरंत ही, आपने कितने रॉन्ग डिप्रेशन किए हैं, कितने राइट किए हैं, वो आपके समक्ष आ जाएगा, ठीक है साथियों। और आप पूछोगे एक्यूरेसी कितनी चाहिए, आ, अगर ninety percent, ninety two, ninety three percent आपकी एक्यूरेसी है तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। इतने डिप्रेशन छः सात परसेंट आपका एरर मान्य होता है, ठीक है। आगे देखते हैं साथियों, आगे बात करते हैं। देखो साथियों, अभी दिवाली है बारह की, आपको मालूम है दिवाली बारह की है। अब एक तो नोटिस जूनियर असिस्टेंट बारह सौ बासठ पोस्ट रिवाइज आंसर की आ गया। अब एक दो नोटिस अभी और आ सकता है दिवाली से पहले, हो सकता है पॉसिबल आज, आज या कल में आपके नौ दस, नौ दस तक गया, नौ दस दो ही दिन है बीच में, तो दो दिन में आपके नोटिस आ सकते हैं। एक नोटिस, एक या दो नोटिस आपका देखने को मिल सकता है, जिसमें एक मुख्य सेविका की रिवाइज आंसर की भी है। नहीं आई तो फिर उसके बाद ही आएगी दिवाली के बाद, लेकिन उम्मीद तो ये है कि जल्दी आ जाएगी। और जैसे साथियों मैंने बताता रहता हूँ आपको, जैसे वीडियो एग्ज़ाम है, वीडियो का जो रिजल्ट है इस पर काम चल रहा है और इसकी आंसर की तो आ चुकी है, रिवाइज आंसर की भी आ चुकी है, इसका रिजल्ट आना बाकी है DV का। तो रिजल्ट आपको दिसंबर में देखने को मिलेगा, उससे पहले रिजल्ट नहीं आएगा। mandiinspectorfinalresult आ सकता है दिवाली के बाद, एक रिजल्ट की संभावना है इसकी मंडी इंस्पेक्टर की कि दिवाली के बाद इसका रिजल्ट आ जाए। जूनियर इंजीनियर, जूनियर इंजीनियर 2018 फाइनल रिजल्ट आपका तुम्हारा दिसंबर में आएगा, ठीक है। एएसओ का साथी बहुत ज़्यादा परेशान है, एएसओ का रिजल्ट साथियों जरूर आना चाहिए, दीपावली के बाद आ जाए, ये पॉसिबिलिटी बन रही है। तो एक रिजल्ट ये वाला मंडी इंस्पेक्टर का और एक एएसओ का, इसका रिजल्ट दीपावली के बाद आ सकता है। कंबाइंड टेक्निकल भी साथियों मुझे लग रहा है कि ये दिसंबर में जाएगा और कुछ संभावना बनती हैं तो ही नवंबर में आएगा रिजल्ट। तो ये तुम्हारे एक, और दो और ये तीन रिजल्ट जाएंगे दिसंबर में, और एक और दो रिजल्ट आएंगे ये, अ, नवंबर में आ सकते हैं। लास्ट तक आपको इंतज़ार करना पड़ेगा ये रिजल्टों का। ठीक है साथियों, तो ये रहा पूरा वीडियो। मैंने इसके बारे में बता दिया कि DV skip कितना हुआ है 8 नवंबर की दोनों शिफ्टों में, और जो सेम होती है, देखो अब आज DV होना है आपका और कल होना है, फिर उसके बाद जो lekhpal का DV डायरेक्ट होगा कहाँ, कब, 16 नवंबर को। ठीक है, दिवाली के बाद, क्योंकि छुट्टियां पड़ जाएंगी बीच में, 10 तारीख तक की है। हाँ, तो आज और कल का ही है दिन, तो दो दिन में देखते हैं कोई नोटिस जारी होती है तो बढ़िया बात है, अन्यथा की स्थिति में 16 तारीख को फिर सुचारू रूप से काम चलेगा E P triple S C का। तो ये रहा वीडियो साथियों, वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर कर दिया करो, चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा दो जिससे मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे। और साथियों पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।